6 सितंबर शुक्दि शुक्रवार को हर इताल का तीज मनाई जाएगी भगवती पारवती को समर्पित यह ब्रत सुहागिन औरतें अपने पत की लंबी आयू के लिए सुक्र समर्दी ऐस्वर के लिए रखती हैं तो वहीं कुवानी कण्याएं मन चाहा वर पाने के लिए यह ब्रत रखती हैं स्रामण मास में पढ़ने वाली तीज को हर्याली तीज कहते हैं और भाध्र पद के सुख्ल पच्छ में पढ़ने वाली यह तीज तितिया धिति को हर्यतालिका तीज कहते हैं दोनों में अंतर है यह दोनों ब्यत भगवती पारवती को समर्पित्था हैं धर्म ग्रंतों के मतानुसार सामण मास में पढ़ने वाली हरियाली तीज से ही भगवती पारवती ने भगवान शुर को पति के रूप में पाने के लिए कथोर साधना आरंब की थी और भाद परद के शुक्ल पक्ष की तितिया तिजी में इसका समापन हुआ था इसलिए सामण मास में पढ़ने वाली तीज को हरियाली तीज और भाद परद के शुक्ल पक्ष की तितिया को हरिताल का तीज मनाई जाती है इस दिन सुहागिन ओरतें माताएं भहने भगवान शिव की पूजा करते हुए माता पारवती को सोला सिंगार अरपित करते हुए अपने मनुरत प्रगड करती हैं और भगवती की के पासे उन्हें फल की प्राप्ती होती है